तो किसान भाइयों, pm kisan samman nidhi yojana में एक नया अपडेट आ चुका है। अगर आप एक लाभार्थी किसान हैं तो अब आप सभी लाभार्थी किसानों को pm kisan samman nidhi yojana के तहत सोशल ऑडिट किया जाएगा। और सोशल ऑडिट का क्या मतलब है, अगर आप जानना चाहते हैं तो छोटा सा वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर आपको pm kisan yojana से रिलेटेड पूरी जानकारी दी जाती है। तो चलो किसान भाई, वीडियो स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर आप एक पेपर की कटिंग देख सकते हैं। ये सोशल ऑडिट है वो दो महीने पहले ही होना था, लेकिन पहले यहाँ पर चुनावों के कारण ये बाधित हो गया और अब फिर से pm kisan yojana के तहत सोशल ऑडिट स्टार्ट होगा। किस प्रकार स्टार्ट होगा, क्या करना होगा किसानों को, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, सोशल ऑडिट का अर्थ होता है आपके अपने गांव के अंदर, ग्राम पंचायत के अंदर आपके जो मुखिया जी हैं या फिर सरपंच हैं, वह आपकी सभा लगाकर pm kisan yojana में उन किसानों की लिस्ट तैयार करेंगे जो किसान इस योजना के लिए पात्र हैं, और जो किसान इस योजना के लिए पात्र नहीं है उन किसानों को इस लिस्ट निकालने के लिए चिन्हित करेंगे। अगर आप एक इनकम टैक्स पेयर हैं या फिर इस योजना के लिए लाभदायक नहीं है, यानी आप लाभ लेने के लायक नहीं हैं, तो और आपको pm kisan yojana की सूची से चिन्हित कर दिया जाएगा और उसके बाद आप pm kisan yojana के लाभार्थी किसान नहीं रह पाएंगे। और इसी कार्यक्रम को सोशल ऑडिट का नाम दिया जाता है, यानी आप अपने ग्राम पंचायत के अंदर ग्राम सभा बनाकर जो pm kisan yojana के जितने भी लाभार्थी किसान हैं उनकी सूची तैयार की जाएगी। और सूची तैयार करने के बाद pm kisan yojana में जितने भी सूची है उनमें से कोई भी जो किसान अपात्र है उनको बाहर निकाला जाएगा और जो पात्र है उन नए किसानों को जोड़ा जाएगा और उनमें ये सत्यापन किया जाएगा। जैसे कि अभी ई के वाई सी हो रही है, ई के वाई सी में उन किसानों का सत्यापन होता है और अब आपका ग्राम पंचायत स्तर पर भी सत्यापन होगा। इसे हम सोशल ऑडिट कहते हैं। और ये pm kisan yojana का नहीं बल्कि जितनी भी सरकारी योजनाएं होती हैं जो केंद्र सरकार की तरफ से चलाई जाती हैं, उन सभी योजनाओं के लिए अलग अलग टाइम पर है वो सोशल ऑडिट कराया जाता है, जिसमें जितने भी ग्राम सभाएं होती है, जितने भी ग्राम पंचायत में बैठने वाले जो आपके मुखिया जी है, ग्राम पंच होता है आपका, वो सभी आपके सोशल ऑडिट की लिस्ट तैयार करेंगे और आगे आपको pm kisan yojana का जितना भी फ़ायदा मिलता है उन सभी को चिन्हित करेंगे और pm kisan yojana का आपको रेगुलर फ़ायदा मिल सके या फिर एक गलत किसान है तो आपका इस लिस्ट से नाम है वो हटाया जाएगा। इसी को सोशल ऑडिट कहते हैं, जो आप इस पेपर की कटिंग में सारी जानकारी देख सकते हैं। और चुनाव के कारण इतने दिन बाधित था, लेकिन अब फिर से स्टार्ट किया जाएगा। और ये बिहार की पेपर की न्यूज़ है, अगर आप दूसरे किसी राज्य हैं तो वहाँ पर भी जल्द स्टार्ट होगा, लेकिन बिहार में अभी स्टार्ट हो चुका है। तो धन्यवाद दोस्तों, यही था नया अपडेट। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद किसान भाइयों।